मार्केट में आपने सुना होगा, काफी लोग कहते हैं कि अगर आप जल्दी जल्दी कंपनी चेंज करते हैं, ज्यादा कंपनी अपने पूरे एक्सपीरियंस में ज्यादा कंपनियाँ चेंज करते हैं, ज्यादा कंपनी का रिज्यूमे में एक्सपीरियंस होता है, तो उसका एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। तो क्या ये सही है या गलत है, और अगर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता भी है तो कितना पड़ता है, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। बहुत ही नॉलेजेबल चीज है जो कि कोई नहीं बताता, या जो भी बताता है मार्केट में जो भी चीज फैली हुई है वो पूरी तरह से गलत है, क्योंकि सच्चाई जैसे ही आपको पता चलेगी आप कहेंगे कि बिल्कुल गलत है जो मार्केट में पहले से फैली हुई है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने मेरे चैनल को पहली बार देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको इसी तरह का वैल्यू वाला वीडियो आपको देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा कि शुरुआत में आपको काफी सारे लोग कहते हैं, सीनियर, जूनियर और मार्केट में काफी सारे लोग, यहां तक कि डिस्ट्रीब्यूटर भी कहता है कि अगर आप जल्दी जल्दी कंपनी में चेंज करते हो या 10 साल के एक्सपीरियंस में आपके पास 4 कंपनियाँ, 5 कंपनियों का एक्सपीरियंस हो जाता है तो इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है इंटरव्यू में और कोई भी कंपनी लेना नहीं चाहती ऐसे कैंडिडेट को। तो सबसे पहले मैं बता दूँ एक लाइन में, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा घुमा फिरा के बात नहीं करूँगा, एक लाइन में कह दूँ कि अगर 10 साल में आपकी 10 कंपनी का भी एक्सपीरियंस है और अगर आपके पास टैलेंट है, स्किल्स हैं, इंटरव्यू स्किल्स है, तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता और हर कंपनी आपको हंस के खुशी से लेगी। उसे कोई मतलब नहीं होता कि आपने 10 साल में 10 कंपनियाँ चेंज करी हैं, वो सिर्फ एक सेटिस्फाई जवाब सुनना चाहती हैं कि आखिर क्या रीजन था कि आपने कंपनी को चेंज किया। तो आज के बाद से आप भूल जाइए कि मार्केट में जो चीजें चलती हैं कि ज्यादा कंपनी चेंज करोगे तो कोई कंपनी लेगी नहीं, ग्रोथ रुक जाएगी, परफॉर्मेंस रुक जाएगी, या कम कंपनी चेंज करोगे तो आपको कोई भी कंपनी लेगी क्योंकि उसको लगेगा कि ये बंदा बहुत ही लॉन्ग टर्म काम करने वाला है, टिक के काम करने वाला है। तो ये चीज भी गलत है। आजकल जो सिनेरियो हो गया है, पैटर्न हो गया है, आज की बात नहीं बता रहा हूँ, पिछले 10 साल की ही बात बता रहा हूँ मैं। पिछले 10 सालों से मैं देखता हुआ आ रहा हूँ कि ऐसा पहले भी कभी नहीं था, 10 साल से पहले भी कभी नहीं था और अभी भी नहीं है कि ज्यादा कंपनी चेंज करने का आपके रिज्यूमे पे कोई नेगेटिव इंपैक्ट पड़े। नेगेटिव इंपैक्ट पता है कब पड़ता है? जब आपको सही से इंटरव्यू देना नहीं आता है, आप इंटरव्यू लेने वाले को जो रिप्लाई है वो सही से नहीं कर पाते हैं, या वो जो चीज पूछता है उसको आप घुमा फिरा के जवाब देते हैं, इसकी वजह से आपका रिजेक्शन होता है। इसकी वजह से नहीं होता कि आपने कम समय में कितनी सारी कंपनियों में काम किया। तो आज से ये बिल्कुल अपने मन से निकाल देना कि ज्यादा कंपनी चेंज करेंगे तो अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, अच्छी पोजीशन नहीं मिलेगी, नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। या ये भी मन से निकाल दीजिए कि मैं कम कंपनी चेंज करूँगा, 5 साल में, 10 साल में मेरी सिर्फ 2 या 3, काफी लोग गर्व से बताते हैं कि मैंने 10 साल हो गए मुझे काम करते हुए और मैंने केवल 2 कंपनी में ही काम किया, मैं टिक के काम करता हूँ। तो ये चीज भी नेगेटिव है।
इससे कुछ आपको मिलने वाला नहीं है। देखो, इंटरव्यू में क्या होता है कि सबसे पहले आपको अगर कॉल की गई है तो उसने आपका रिज्यूमे देखा है। रिज्यूमे में उसने देख लिया है कि टेन इयर्स एक्सपीरियंस है और टेन कंपनी में काम कर चुका है। उसको आपके रिज्यूमे से कुछ आभास हुआ है, उसको कुछ लगा है कि इस बंदे में कुछ ना कुछ है, इसीलिए उसने आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया है। तो पहला साइन ये है कि जब कोई बुलाता है तो वो ऑलरेडी हमारा रिज्यूमे देख चुका होता है, पढ़ चुका होता है, या किसी ने उसको रिज्यूमे देखा है और किसी ने उसको सजेस्ट किया है, इसीलिए इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तो आप ये डर से मन मन से डर निकाल दीजिए कि वहां पर मैं ज्यादा कंपनी बताऊंगा, वो पूछेंगे तो मैं बता नहीं पाऊंगा, तो वहां पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। इसकी कोई जरूरत ही नहीं है। उसने बुलाया है तो वो आपके अंदर का टैलेंट देखना चाहता है, आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता है जहां से वो आपके जवाब सुनना चाहता है और उससे वो फाइनल करेगा कि आपको कंपनी में लेना है नहीं लेना, इसीलिए वो आपको बुलाता है। अब मैं आपको बता दूं कि ऐसा नहीं है कि छोटे एम्प्लॉय या छोटी पोजीशन पे जो एम्प्लॉय होते हैं वही ज्यादा कंपनी चेंज करते हैं कम समय में। जैसे तीन महीने पे कंपनी चेंज कर दी, चार महीने पे कर दी, छह महीने पे कर दी, आठ महीने, दस महीने, एक दो साल, तीन चार साल, कुछ भी एक्स वाई जेड मैटर नहीं करता कि आपने क्यों चेंज किया। मैटर ये करता है कि आपने ऐसा क्यों किया। अपना जो पॉजिटिव साइड है वो आपको बताना होता है इंटरव्यू वाले को, उसको सेटिस्फाई करना होता है कि आपने आखिर तीन महीने में यहां से जॉब क्यों छोड़ी। तो आपके पास एक वैलिड रीजन होना चाहिए जो आप बता सकें, बस इतना ही होता है। अब एग्जाम्पल के लिए आपको बता दूं कि छोटे एम्प्लॉय और स्टार्टिंग वाले एम्प्लॉय के साथ भी ऐसा ही होता है, मिडिल लेवल के एम्प्लॉय के साथ भी ऐसा ही होता है। और मैं आपको बता दूं जिस कंपनी के सीईओ होते हैं ना, CEO, vice president, RSM, NSM, ZSM, mostly आप देखेंगे ना तीन महीने पे कंपनी छोड़ी है, छह महीने पे छोड़ी है, एक साल पे छोड़ी है, पांच साल पे छोड़ी है, ऐसा उनका रिज्यूमे। लेकिन ऐसा होता है कि जो छोटे एम्प्लॉय होते हैं या स्टार्टिंग वाले एम्प्लॉय होते हैं उनका रिज्यूमे तो हमें पता होता है, हम पता कर लेते हैं, तो हमारे मन में एक परसेप्शन बन जाता है कि जो बड़ी पोजीशन पे लोग होते हैं उनका रिज्यूमे तो हमने देखा नहीं है, तो एक परसेप्शन बन जाता है कि यार ये लोग टिक के काम करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जब आप उनका रिज्यूमे देखेंगे तो आपको पता चलेगा हकीकत में। अगर आपको रिज्यूमे देखना है, अब आप कहेंगे कि मैं कहां देखूं सर, तो मैंने आपको बार बार बताया है कि लिंक्डइन ऐसी वेबसाइट है जो प्रोफेशनल एक नेटवर्क है, तो वहां पर आपको काफी सारे लोग मिलेंगे, वहां पर आप उनका रिज्यूमे देख सकते हैं, उनका वर्क हिस्ट्री देख सकते हैं और देख सकते हैं कि कितनी अच्छी कंपनी में वो काम कर रहे हैं। चार महीने दो महीने बाद भी छोड़ दिया, लेकिन उन्होंने छिपाया नहीं, उन्होंने बताया कि हाँ मैंने दो महीने काम किया यहां पर, उसके बाद मैंने छह महीने यहां पर काम किया, मैंने नौ महीने यहां पर काम किया, सीधा बताया। और इंटरव्यू जो होता है इस पर मतलब समझ लो इसका एक परसेंट भी नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ता। अगर आपके अंदर स्किल्स है, जवाब देने की क्षमता है, इंटरव्यू स्किल्स आती हैं और आपने पहले अच्छा काम किया है, चाहे दस कंपनी में हो, पांच में अच्छा काम किया है, उसके बेस पे सिलेक्शन होता है। तो आज से मन से निकाल दीजिए और आगे बढ़िए, वरना बहुत सारे लोग गलतफहमी लेके जी रहे हैं और तरक्की नहीं कर रहे। मुझे बुरा लगता है, इसलिए मैंने कह दिया।